Hello students, this is Subhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हम स्टार्ट किए हैं हमारा नया Chapter, Chapter नंबर 6, जिसका नाम है Physical And Chemical Changes. इसमें आज हम आपको बताएंगे कि physical changes क्या होते हैं। वेल, कुछ एग्जाम्पल अपन पहले देख लेते हैं। मैंने आपको एक एप्पल दिया, आपने उसको दो पार्ट में कट कर दिया, तो ये क्या चेंज है? ये उसका Physical Change हुआ। एक पेपर दिया, आपने उसको क्रश करके बॉल में कन्वर्ट कर दिया, ये उसका Physical Change हुआ। क्यों? क्योंकि इसने अपना शेप चेंज कर लिया और वो अपने दो पार्ट में टूट गया। ठीक है, देन उसके बाद मैंने आपको क्लीन वाटर दिया, आपने उसमें कुछ पिंक कलर मिला दिया, तो ये भी चेंज है। क्यों? क्योंकि पहले वो कैसा था? पहले वो ट्रांसपेरेंट था पानी, अब आपने क्या कर दिया, अब आपने उसके उसमें ड्रॉप्स डाल दी है किसी कलर की, तो वो पिंक कलर का बन गया। और एग्जाम्पल देखना है तो पहले मैंने आपको दिया था पानी, आपने उसको रख दिया फ्रिज में और वो कन्वर्ट हो गया आइस में, तो ये कौन सा चेंज हो गया? ये भी Physical Change हो गया, क्योंकि पानी जो पहले लिक्विड फॉर्म में था अब वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। ठीक है, तो वेल ये सारे चेंजेस जो कि किसी भी सब्सटेंस के शेप के साथ, साइज के साथ और कलर के साथ चेंज कर दें, वो सभी क्या कहलाते हैं? वो सभी Physical Changes कहलाते हैं। तो पहला पॉइंट तो आपको यही याद रखना है कि the changes in state, state मतलब लिक्विड से गैस या गैस से लिक्विड, लिक्विड से सॉलिड या सॉलिड से लिक्विड, ये क्या कहलाएगा? स्टेट। ठीक है, चेंज इन साइज, साइज में चेंज होना। ठीक है, जैसे कि कैंडल है, कैंडल जो पहले आपने बर्न कर, कर मतलब एक मान लीजिए कि वन इंच की थी, ठीक है, अब आपने क्या किया, उसको जला दिया, तो धीरे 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 जलते हुए आपने फिर उसको बुझाया, वो हाफ इंच की हो गई, तो मतलब ये साइज चेंज हो गया। तो साइज के चेंज होने को भी हम क्या कहेंगे? Physical Change. ठीक है, शेप में चेंज हो जाना, जैसे पेपर एक पहले ए फोर साइज का था, फिर आपने उसको क्रश कर दिया तो उसका शेप ही चेंज हो गया, वो बॉल में कन्वर्ट हो गया, आप उसको खोल भी दोगे तो भी उसमें क्रश आपको दिखाई देंगे। तो ये चेंज क्या हो गया? ये हो गया शेप में चेंज। कलर में चेंज मतलब क्या, जब आपको मैंने एक प्योर पानी दिया था, वाटर दिया था, क्लीन वाटर दिया था, आपने उसमें कलर ऐड कर दिया, पिंक कलर ऐड कर दिया, तो वो कलरफुल हो गया, तो ये क्या हो गया, उसके कलर में चेंज हो गया। तो कोई भी चेंज जो कि उसके स्टेट में, साइज में, शेप में और कलर में चेंजेस दिखाता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं Physical Change. लेकिन Physical Change से कोई भी नई चीज नहीं बनती। जैसे आगे मैं आपको पढ़ाऊंगी Chemical Change, जिसमें अगर आप केमिकल चीजों को मिलाते हो और उससे कुछ एक नया ही केमिकल बन जाए तो वो Chemical Change होता है। जैसे केक का एग्जाम्पल मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया था, मैंने बेकिंग पाउडर लिया, मैंने फ्लोर लिया, मैंने सबको मिला दिया, मिलाने के बाद मैंने उसे बेक किया, बेक से बना केक, तो ये एक नया चीज बन रहा है। तो physical change का मतलब क्या होता है कि चेंज अगर स्टेट के साथ, साइज के साथ, शेप और कलर के साथ हो रहा है तो वो कौन सा चेंज होता है? Physical change. लेकिन ऐसे चेंजेस में कोई भी नया सब्सटेंस नहीं बनता है। Okay, those changes in no new substance are formed are called the physical changes. Okay, so अगर अपन प्रॉपर्टीज की बात करें physical changes की, तो प्रॉपर्टीज क्या-क्या हो जाएगी? The properties such as state, size, shape and colour of a substance are called its physical properties. तो अगर किसी भी चीज़ की, किसी भी सब्सटेंस की या किसी भी थिंग की अगर मैं बात करूं, तो उसमें जो अगर, अगर मैं आपसे बोलूं कि उसकी Physical प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताइए, तो Physical प्रॉपर्टीज़ के बारे में आप क्या बताएंगे? उसका शेप कैसा है, उसका साइज कैसा है, वो दिखने में कैसा है, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है Physical प्रॉपर्टीज़। ओके, और इन्हीं सब में जब अपन चेंजेस कर देते हैं ना, तो वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं physical changes. जैसे हमारे साथ भी physical change होते हैं। हम पहले छोटे बच्चे होते हैं, धीरे-धीरे हम ग्रो करते हैं तो हमारी हाइट बढ़ जाती है, हमारा चेहरा चेंज हो जाता है, हम पहले मोटे हैं तो पतले हो जाते हैं। तो ये सब क्या है? ये सब physical change है, राइट। सो तो physical change के साथ आपको अगर प्रॉपर्टीज याद रखनी है तो बिल्कुल याद रखिए। Physical properties include size, colour and state. ठीक है, स्टेट जैसा मैंने आपको बताया, सॉलिड हो या लिक्विड है कि या गैस, तो या तो सॉलिड से लिक्विड हो जाएगा, लिक्विड से सॉलिड या गैस। तो अगर मैं आपको इसका एग्जाम्पल समझाऊं प्रॉपर्टीज याद रखने के लिए, तो सबसे अच्छा एग्जाम्पल आप पानी को रखिए। आपने आइस निकाली जो कि किस फॉर्म में थी? सॉलिड फॉर्म में थी। ठीक है, अब आइस को आपने रख दिया रूम टेम्परेचर पर, तो वो किस में कन्वर्ट हो गई? वाटर पर। ठीक है, अब इसके बाद मैंने पानी को गर्म करने रख दिया, पानी को जब मैंने गर्म किया वो बॉईल होने लगा, तो बॉईल होकर के वो वेपर में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो भाई ये होता है क्या? ये होता है चेंज इन स्टेट। ठीक है, जैसे कि क्या सॉलिड से वो लिक्विड में हुआ, लिक्विड से गैस के फॉर्म में, वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। ओके, सो ये चेंज आपको याद रखना है। तो physical change क्या क्या होगा? Any change to physical properties of a substance is called the physical change. Physical change are usually reversible as no new substance is formed. Physical change जो है वो जनरली क्या होते हैं? यूजुअली रिवर्सिबल होते हैं। जरूरी नहीं कि नॉन रिवर्सिबल ना हो, नॉन रिवर्सिबल भी होते हैं और रिवर्सिबल भी होते हैं, right. As no new substance is formed, क्योंकि कोई भी नया सब्सटेंस नहीं फॉर्म होता है। It is the same substance but with change physical properties. ठीक है, ए, वही सब्सटेंस होता है लेकिन उसकी Physical प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती है। इस चीज को समझेंगे कैसे? तो इस पॉइंट को समझने के लिए मैं बताती हूँ आपके कैंडल का एग्जाम्पल। भाई वैक्स आपने पहले उसको एक फॉर्म बना दिया, आपने उसको कैंडल में कन्वर्ट कर दिया।
तो वो एक कैंडल फॉर्म में था, लेकिन उसकी प्रॉपर्टी क्या है, वो है तो वैक्स ही, तो आपने उसको फिर फिजिकली वो क्या चेंज हुआ, पहले कैंडल था, एक ठोस फॉर्म में था, फिर उसके बाद वो पिघल करके लिक्विड फॉर्म में हो गया, लेकिन है तो वैक्स ही ना। तो इसका मतलब क्या, it is the same substance but changed physical property. Same substance है लेकिन उसकी Physical प्रॉपर्टी चेंज हो चुकी है, तो उसे अपन क्या कहेंगे, Physical change कहेंगे। ओके, सो कुछ एग्जाम्पल्स और जो आपको Physical changes को याद रखने में मदद करेंगे, जैसे कि एक पॉइंट पहले तो आपको याद रखना है, the appearance of matter changes in a physical change but its chemical identity remain same. Physical changes मतलब वो सारे चेंजेस जिसमें आइडेंटिटी सिर्फ चेंज हो रही है, लेकिन जो उसके केमिकल है उसके अंदर वो वही के वही रहेंगे। जैसे कि अपन ह्यूमन बॉडी की बॉडी की बात करें, हमारे अंदर जो ब्लड है, हमारे अंदर जो पानी है या सॉल्ट कंटेंट है, वो तो सब वैसा का वैसा ही रहता है, लेकिन हम सिर्फ बढ़ते या घटते हैं या मोटे या पतले हो जाते हैं, लेकिन हम जिन चीज़ों से बने हुए हैं वो वैसी की वैसी होती है। तो ये एग्जाम्पल है आपके Physical का, राइट। चलिए, तो अब कुछ एग्जाम्पल जैसे क्रशिंग अ कैन, अपन एक कैन लिया, ठीक है, मैंने उसको क्रश कर दिया, लेकिन उस कैन तो है कैन ही, क्या उसके, उसके मटेरियल में कोई चेंज आ गया? नहीं। अगर वो मान लीजिए एक पतले पतले से स्टील का बना हुआ है तो स्टील का ही रहेगा। मेल्टिंग एन आइस क्यूब, अगर आइस क्यूब की बात करें तो है तो वो पानी ही, चाहे जम के वो आइस हो जाए या पिघल करके क्या बन जाए, वाटर में कन्वर्ट हो जाए। बॉइलिंग वाटर, बॉइलिंग वाटर कैसे Physical है, तो मैंने आपको बता दिया कि फिजिकली क्या हो रहा है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कन्वर्ट हो रहा है। जब आपने उसको बॉईल किया तो वो लिक्विड था, बॉईल होने के बाद क्या, मतलब बॉईल करने जब आपने उसको रखा तो वो लिक्विड था, बॉईल करने के बाद क्या हो रहा है कि वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट होता जा रहा है, तो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन है क्या, है तो पानी ही, चाहे वो वेपर फॉर्म में हो चाहे वो लिक्विड फॉर्म में हो। Mixing sand and water, well अब मैंने क्या किया, पानी के साथ में सैंड को मिला करके रख दिया, ठीक है। तो अब ये मिक्सिंग में भी क्या होगा, सैंड तो सैंड ही रहेगी और वाटर तो वाटर ही रहेगा, ठीक है। अब हो सकता है कि जो सैंड में आपने वाटर मिलाया हो उसके बाद सिर्फ सैंड बचे वाटर गायब हो जाए, तो वाटर कहाँ चला जाएगा, अगेन वेपर के फॉर्म में उड़ जाएगा, तो सैंड ही सिर्फ मिलेगी, ठीक है। लेकिन इसमें कुछ चेंज हुआ क्या, आपने सैंड और वाटर को मिलाया तो कोई नई चीज बन गई क्या? नहीं बनी है, तो उस मटेरियल में सैंड ही और वाटर ही, ठीक है। ब्रेकिंग अ ग्लास, अगर मैं एक ग्लास लूं, ठीक है, वो एक ग्लास के फॉर्म में था, मैंने उसको ब्रेक कर दिया, तो क्या कुछ नई चीज बन गई? नहीं। मैं क्या बोलूंगी पहले कि एक ग्लास था, वो सिर्फ ग्लास के कुछ पीसेस हैं, ठीक है, तो वो पीस में कन्वर्ट हो गया, छोटे छोटे टुकड़ों में, लेकिन क्या उसके केमिकल में कुछ चेंज हुआ? नहीं हुआ।
इसी तरीके से dissolving sugar and water, sugar को आपने वाटर में डिसॉल्व कर दिया, ठीक है, लेकिन आप इस, इसको वापस से क्या कर सकते हो, वाटर से, वाटर और शुगर को, शुगर में फिर से अपन, जैसे शुगर क्या है, शुगर सॉल्युबल फॉर्म में हो जाती है पानी में मिलाओ तो, लेकिन अगर अपन उसको फ्रीज कर दें या कुछ प्रोसेस से जमा दें तो क्या होगा, अगेन हमें शुगर मिल जाएगी। तो इसमें कोई चेंजेस नहीं हुए, मतलब आपको वापस से शुगर मिल रहा है, ठीक है। श्रेडिंग द पेपर, पेपर के लिए जैसे अभी अपने आपको मैंने बताया था कि एक पेपर है, ठीक है, आपने क्या किया, उसको एक नॉर्मल फॉर्म में था, मैंने क्या किया उसको टू पीसेस में कन्वर्ट कर दिया या फिर मैंने उसको क्रश कर दिया, ठीक है, लेकिन है तो उसकी प्रॉपर्टी वही की वही, वो क्या चेंज करेगा अपनी प्रॉपर्टी को, नहीं चेंज करेगा, ठीक है। सो ये कुछ और physical changes जैसे ब्रेकिंग ग्लास, मिक्सिंग कैंडीज, अगर मैंने बहुत सारी कैंडीज ले ली एक बाउल में, ठीक है, पहले दो तीन थी तो मतलब उस बाउल में दो कैंडीज थी, फिर मैंने उसमें और डाल दी तो उसका क्या हो गया है, शेप चेंज हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद श्रेडिंग पेपर हो गया, और उसके बाद फोल्डिंग पेपर हो गया, मेल्टिंग आइस हो गया, चॉपिंग वुड हो गया, ठीक है, जैसे वुड एक फॉर्म में थी फिर आपने उसे दो पार्ट में कर लिया, कटिंग हेयर, ठीक है, बाल, बाल आपके क्या फिजिकली ग्रो तो करते ही है, आपने अगर उनको कट कर दिया तो कट करने के बाद क्या वो और किसी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएँगे, या कट करोगे तो फिर वो जल जाएँगे आप ऑटोमेटिकली, ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं, रहेंगे तो वो वहीं के वहीं बाल ही रहेंगे, ठीक है। ड्राई आइस सबमिलेशन, ठीक है, आइस और इसका सबमिलेशन की जो प्रोसेस होती है ये आगे मैं बताऊँगी आपको। बॉइलिंग वाटर, पानी को गर्म करना, ब्रेकिंग एग, एग जो पहले एक नॉर्मल फॉर्म में था, आपने उसको तोड़ दिया तो वो दो पार्ट में हो गया और उसके अंदर जो चीज़ थी वो निकल गई, ठीक है। तो एग को ब्रेक करना Physical है, लेकिन उसको पकाना ना थोड़ा सा केमिकल है, ठीक है ना। तो वो एग के साथ दोनों चीज़ें होती हैं। जब आपने उसके सिर्फ एग की बात करी और उसको तोड़ दिया तो वो Physical Change है, लेकिन जब आप इसके एग से ऑमलेट बनाते हो तो वो Chemical Change हो जाता है, वो आगे समझेंगे, ठीक है। तो भाई ये सारे एग्जाम्पल थे हमारे किसके, ये सारे एग्जाम्पल थे physical changes के। Chopping wood, mixing red and green green marbles, sublimation of dry ice, crumbling up paper, paper bag, melting solid sulphur into liquid sulphur. Well, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है कि सल्फर जो होता है ना आपका, उसको आप सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट कर रहे हो। तो एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है क्योंकि इसमें स्टेट चेंज हो रही है लेकिन कलर जो है डज कलर लगभग सेम ही रहता है। येलो कलर का सल्फर रहता है तो येलो कलर ही आपको मिलता है। और this is an interesting example since the, since the state change does cause a color change even though the chemical composition is same before and after the change. देखो येलो कलर से येलो कलर में ही कन्वर्ट होगा, लेकिन अगर अपन उसको और हीट करते हैं तो थोड़ा सा कलर में चेंजेस आ जाते हैं, बट क्या होता है इसमें जो केमिकल कंपोजिशन है वो बिल्कुल सेम ही रहती है, ठीक है। ये सल्फर के साथ होता है। अब सल्फर आप सोचेंगे कि क्यों पढ़ रहे हैं, तो भाई सल्फर जो है ना वो बहुत सारी जगह यूज़ किया जाता है। जैसे अपने आपको मैं बताऊँ कि बैटरीज बन के में लिक्विड As a liquid in batteries, fertilizer, oil refining, water processing, बहुत सारे एग्जाम्पल्स है। ब्लीचिंग पेपर में, रबर रबर बनाने में, सीमेंट में, डिटर्जेंट में, पेस्टिसाइड्स बनाने में, ठीक है, गन पाउडर बनाने में, बहुत सारी जगह सल्फर का यूज़ होता है। तो सल्फर का क्या है क्वालिटी कि आप अगर उसको सॉलिड फॉर्म में देखोगे तो उसका थोड़ा कलर डिफरेंट होता है, लेकिन जब आप उसको लिक्विड फॉर्म में कर लेते हो तो कलर चेंज हो जाएगा, लेकिन उसकी जो प्रॉपर्टी है केमिकल प्रॉपर्टी वो बिल्कुल सेम ही रहती है, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छा एग्जाम्पल है physical change का। अब several non metal such as oxygen and radon change colour as they change phases, ठीक है। वेल, और भी मेटल्स हैं जो कि अपने कलर्स को चेंज कर लेते हैं, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी उनकी सेम रहती है। एप्पल को चॉप करना, सॉल्ट और सैंड को जैसे मैंने आपको बताया था मिक्स कर देना, ओके। तो ये सारे चेंजेस थे physical changes. तो physical changes के बारे में एक पॉइंट याद रखना है, क्या याद रखना है कि जिसमें शेप, कलर, स्टेट चेंज हो जाए लेकिन केमिकल उसमें कोई चेंज ना हो, कोई भी उससे एक नया सब्सटेंस नहीं बनता हो, तो वो कहलाता है physical change. अब chemical change क्या होता है? वेल, chemical change का मतलब क्या होता है? A chemical change is a change of material into another new material with different properties. ठीक है, कुछ एक नया मटेरियल बन जाना कुछ और प्रॉपर्टी के साथ, जैसे मिल्क की मदद से कर्ड बना देना। ठीक है, मिल्क था कुछ अलग प्रॉपर्टी का, है ना, और कर्ड कुछ अलग प्रॉपर्टी का है। जैसे आप मिल्क को टेस्ट करोगे तो हल्का सा आपको स्वीट सा फील होगा, लेकिन अगर अपन कर्ड की बात करें तो वो कैसा फील होता है, थोड़ा सा सॉर फील होता है, ठीक है, क्योंकि वो लैक्टिक प्रोसेस से बन जाता है तो लैक्टिक एसिड उसमें प्रोड्यूस हो जाता है। इसका मतलब उसमें क्या हो गई है, उसमें केमिकल रिएक्शन हो गई है। तो भाई जब chemical change का मतलब अगर आपको बताना है तो क्या होता है, a chemical change is the change of material into another form, okay, a new material with different properties and one or more than one new substance are formed. ठीक है, जिसमें क्या होता है, एक तो नया मटेरियल बन सकता है डिफरेंट प्रॉपर्टी का और वन और more than one substance form हो सकते हैं, उसे अपन chemical change कहते हैं। A change with which you are quite familiar is the rusting of iron. Iron में जंग लग जाना ये एक केमिकल रिएक्शन का सबसे कॉमन एग्जाम्पल है। आपने देखा होगा कि आपने अपने आयरन के चीज़ को छत पे अपने घर के रूफ पर अगर रख दिया है तो उसमें लगेगी क्या, उसमें लगेगी धूल, डस्ट, मॉइस्चर, ठीक है, एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर जो होता है या बारिश का पानी उसमें लग जाता है तो रिएक्शन कर लेता है हवा के साथ में और उसमें जंग लग जाती है जिसको अपन रस्ट कहते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, ये एक केमिकल रिएक्शन है, क्योंकि आयरन की कुछ और प्रॉपर्टी होती है, जब उसमें जंग लग जाती है तो कोई डिफरेंट केमिकल रिएक्शन से होता है, तो ये होता है chemical changes. ठीक है, if you leave a piece of iron in the open for some time it acquires a film of brownish substance, this substance is called the rust and the process is called the rusting. Well, अगर आपने आयरन के पीस को कहीं पर भी खुले में रख दिया है तो उसके ऊपर एक ब्राउनिश कलर का लेयर बन जाती है, उसे हम कहते हैं रस्ट। ठीक है, रस्ट को आपने कहाँ कहाँ देखा होगा? सबसे ज़्यादा आपने रस्ट को देखा होगा अपने किचन में। आप अपने इंडिया में तवा यूज़ होता है रोटी बनाने के लिए, तो वेल उसमें आप जब आप अगर उसको पानी के साथ धो करके ऐसे ही रख देंगे तो आप दूसरे दिन देखेंगे कि उसमें आपको रस्ट दिखी होगी, क्योंकि वो आयरन का तवा होता है जो कि केमिकल रिएक्शन करके क्या बना देता है, उसको रस्ट में कन्वर्ट कर देता है, right. So iron gates of, uh, iron gate of park और farm lands, iron benches kept in lawns and garden, almost every article of iron kept in the open gets rusted. ठीक है, आपने देखा होगा कि जितनी चीजें भी जो ओपन में रखी रहती है आयरन की, उन सभी में केमिकल रिएक्शंस हो जाती हैं। At, at home, you must have seen shawls and spades getting rusted when exposed to the atmosphere for some time. In the kitchen, a wet iron pan, जिसको अपन तवा कहते हैं, often gets rust if left in that state for some time. Rust is not iron, it is different from iron on which it get deposited. ठीक है, वेल, आप ये सोचो कि रस्ट आयरन का एक फॉर्म है, तो जी नहीं, रस्ट अलग चीज होती है, आयरन अलग चीज होती है। रस्ट एक नया फॉर्म है जो कि केमिकल रिएक्शन से बनता है। तो वेल, रस्ट का तो अपने एग्जाम्पल देखा ही होगा, इसके अलावा और कौन-कौन से एग्जाम्पल होते हैं फटाफट से देख लेते हैं। तो burning of paper and long log of wood, ठीक है, ल-, लकड़ी के बड़े से टुकड़े को अगर आप जला दोगे तो वो जल करके ऐश में कन्वर्ट हो जाएगा। सिमिलरली पेपर को बर्न करोगे तो वो भी ऐश में कन्वर्ट हो जाएगा। डाइजेशन ऑफ फूड, फूड को अपन खाते हैं लेकिन वो किसी और फॉर्म में डाइजेस्ट हो जाता है, ठीक है, तो डाइजेशन ऑफ फूड भी एक केमिकल प्रोसेस है। बॉइलिंग एन एग, एग को क्योंकि आप, अ, बॉईल करते हो तो उसमें भी केमिकल रिएक्शन होती है, ठीक है, जिसकी मदद से क्या होता है, जो एग है वो अपने फॉर्म को पूरा तरीके से चेंज कर लेता है, उसका पूरा का पूरा फॉर्म ही चेंज हो जाता है, टेस्ट भी चेंज हो जाता है। केमिकल बैटरी यूज यूजेज, अब आपने जो बैटरी यूज़ की हुई है वो क्या करती है, केमिकल एनर्जी को आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का काम करती है, तो मतलब वहाँ पे केमिकल रिएक्शंस हुई और कुछ और ही फॉर्म आपको मिल गया। देन उसके बाद इलेक्ट्रोप्लेटिंग ऑन मेटल, अब मेटल के ऊपर इलेक्ट्रोप्लेटिंग करने का क्या मतलब होता है, तो वो भी केमिकल रिएक्शन होती है, Chemical Change होता है। हमने आयरन लिया, उसके ऊपर आपने देखा होगा जैसे आपके घर में कोई कई तरीके के यूटेंसिल्स होते हैं, नीचे जिसमें कॉपर का बेस लगा होता है, तो वो इलेक्ट्रोप्लेटिंग की मदद से होता है। तो आपने क्या किया है, वहाँ पे आयरन और कॉपर को मिला दिया, ठीक है, तो वो भी उससे तो आपने अलग-अलग किया, लेकिन कई जगह इलेक्ट्रोप्लेटिंग करके एक अलग ही चीज़, अलग ही मेटल बन जाता है, ठीक है। जनरली आपने डेकोरेटिव आइटम्स में, यूटेंसिल्स में इसको देखा होगा। तो वहाँ पर हमने Chemical Change कर दिया, किसके बीच में, मेटल्स के बीच में। बेकिंग अ केक, केक का एग्जाम्पल मैंने शुरुआत में ही बताया था, बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला करके आपने क्या कर दिया, केक बना दिया। मिल्क गोइंग सॉर, अब जो आपका मिल्क है अगर खुले में रख दिया तो उसमें रिएक्शन हो गई और वो फट गया, जिसको अपन यहाँ टेस्ट करके देखेंगे तो वो सॉर टेस्ट का लगता है क्योंकि उसमें केमिकल रिएक्शन हो जाती है, ठीक है। तो क्या वो पहले वाले फॉर्म में रहता है? नहीं।
Various metabolic reactions that take place in the cells, rooting of fruits, ठीक है, फ्रूट्स का की rooting, decomposition of waste, the explosion of fire workers, ठीक है, या फायर वर्क्स जो होते हैं आपका, उसका एक्सप्लोजन भी केमिकल रिएक्शन है। The reaction between salts and acid, salt और, और एसिड के बीच में जो रिएक्शंस होती हैं वो भी केमिकल रिएक्शन है, वो भी Chemical Change है। Rusting of iron, lightning a match stick, match stick को लाइट करना भी केमिकल रिएक्शन है, क्योंकि आपने उसके को रस, को आ, क्या किया आपने उसको इस तरह से आप जब उसे चलाते हैं तो वो एक दूसरे फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट, ऐश फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और हमारी डेली एवरीडे लाइफ में भी आप देखोगे कि बहुत सारे से ऐसे सारे एग्जाम्पल हैं जो कि हमारे Chemical Changes को बताते हैं, जैसे कि फोटोसिंथेसिस हो गया, यहाँ पे देखिए आप डाइजेशन हो गया, कोई चीज़ आपने खाई वो डाइजेस्ट हो गई, ठीक है, बेकिंग करना, कंबक्शन करना, तो ये सभी आपके क्या, क्या है, Chemical Changes. तो भाई हमारी डेली लाइफ में बहुत सारे तरीके के केमिकल और Physical Changes हो सकते हैं। तो अगर आपको एक थोड़ा सा क्विक रिवीजन करा दूं मैं कि Chemical Changes और Physical Changes क्या होते हैं, तो चेंजेस जो है वो कई तरीके के होते हैं, लेकिन अपन उनको ब्रॉडली दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, Physical Change और Chemical Change. Physical Change जैसे कि जिसमें कोई भी नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता, ठीक है। Chemical Change मतलब जिसमें नया सब्सटेंस फॉर्म होगा। कुछ example, melting ice, evaporating water, cutting a paper, ठीक है। Chemical Change का मतलब रस्टिंग, फायर वर्क और बर्निंग अ पेपर। भाई ये सारी चीजें इसलिए बताई जा रही हैं ताकि इन एग्जाम्पल्स के थ्रू आपको दोनों का जो कॉन्सेप्ट है ना वो क्लियर हो जाए। जैसे और Chemical Changes के आपको देखना है तो आप देखिए कंबक्शन मतलब आपने किसी चीज़ को जलाया वो खत्म हो गई। रूटिंग, ठीक है, इस तरह से आ, किसी भी फ्रूट का आप जब देखते हो कि वो अपना धीरे धीरे अगर रखा हुआ है तो वो पूरा का पूरा खराब होने लगता है, जिसको अपन बोलते हैं, और उसका टेस्ट ही चेंज हो जाता है। रस्टिंग होना, डाइजेशन, ये सभी क्या है, केमिकल प्रोसेसेस या Chemical Changes हैं। Physical Changes में मेल्ट होना, शेडिंग होना, बॉइलिंग होना, चॉपिंग होना, they all are the physical changes, right. तो भाई हमारे एवरीडे लाइफ में बहुत सारे चेंजेस होते हैं। अगर अपन दोनों के बीच में डिफरेंस निकालें तो आ, कई बार पूछा जाता है कि give some difference between the physical and the chemical changes. तो Physical Changes कौन से होते हैं, तो सबसे पहले आप बता दीजिएगा, this is a change where the molecular rearrange themselves but no change in the internal composition happen. मतलब इंटरनली उनमें कोई चेंज नहीं होता, सिर्फ उनके शेप में और साइज में चेंज हो, इन शॉर्ट। केमिकल मतलब क्या, Chemical Changes मतलब जिससे हमें कोई नया सब्सटेंस मिले। नेचर क्या होता है, ये change, these changes are reversible in nature. Generally physical changes जो है वो रिवर्सिबल होते हैं और ये चेंजेस जो होते हैं वो इरिवर्सिबल या फिर नॉन रिवर्सिबल आप कह सकते हो होते हैं। इंपैक्ट क्या होता है, it impact the physical properties like shape, size, colour and more, ठीक है। इनका इंपैक्ट क्या है, अगर कहीं Physical Change हुआ है तो मतलब क्या चेंज हुआ होगा, शेप चेंज हुआ होगा, साइज चेंज हुआ होगा या कलर चेंज हुआ होगा। Chemical change हुआ है इसका मतलब this impact the chemical properties as well as the physical properties. इसमें Physical के साथ साथ केमिकल दोनों ही चेंजेस होते हैं। एनर्जी क्या होती है? नो एब्जॉर्प्शन और एवोल्यूशन ऑफ एनर्जी। इसमें कोई भी एनर्जी एब्जॉर्ब या एवोल्यूट नहीं होती। इस रिएक्शन में एब्जॉर्प्शन और एवोल्यूशन दोनों होता है। एग्जाम्पल तो आप बहुत सारे मैंने आपको बता दिए हैं, कुछ भी देख सकते हैं। Cutting of wood, freezing water, इसके दे सकते हैं, burning of wood, digesting of food, baking the cake etcetera, right. So ये थे कुछ डिफरेंसेस। जैसे ओरिजिनल मैटर क्या होता है, one can recover the original matter, one can not recover the original matter. इसमें क्या हो सकता है, ओरिजिनल मैटर में हम रिकवर कर सकते हैं बट इसमें नहीं कर सकते। It does not form a new product, a our new product is from from the chemical changes. ठीक है, तो वेल, ये कहानी थी हमारी physical changes की और chemical changes की। आई होप आपको क्लियर होगा कि physical changes क्या होते हैं और, अ, physical changes क्या होते हैं और chemical changes क्या होते हैं और क्यों इन्हें Physical और इन्हें chemical changes कहा जाता है। अब हम पढ़ेंगे chemical changes से होने वाली कुछ चीज़ों को, जैसे रस्टिंग के बारे में, और आगे मैं बताऊंगी क्रिस्टलाइजेशन के बारे में, लेकिन वो कहाँ, वो बताऊंगी मैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। प्रीवियस वीडियो देखना चाहते हैं, कुछ और चैप्टर जो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है आपने नहीं देखा है, कैसे देख सकते हैं, W W W dot magnet brains dot com पर जाकर के जस्ट आपको क्लास सेलेक्ट करनी है, class 7th। देन उसके बाद आप देखेंगे कि आपको इस तरह से सारे सब्जेक्ट्स दिखेंगे। जो सब्जेक्ट पढ़ना है वॉच नाउ कर दो। वॉच नाउ करते साथ ही आपको नीचे चैप्टर की लिस्ट दिखेगी। चैप्टर को चूज करिए, जो भी चैप्टर पढ़ना है, इसके topics, sub topics, everything is there. बस आपको क्लिक करना है। क्लिक करते साथ ही एक नया वीडियो ओपन हो जाएगा। वीडियो को पूरा देखिए, पूरा देखेंगे तो ही टॉपिक क्लियर होगा, तो ही समझ में आएगा। जब वीडियो आप पूरा देख लें, पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट करके बताइए अगर पसंद आ रहा है। अगर कुछ डाउट है तो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वेल, इसे शेयर करिए अपनी सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो किसी और क्लास में है, क्योंकि हमारे पास हर क्लास के 100% फ्री क्लासेस हैं, मतलब Kindergarten से क्लास 12 तक। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो तुरंत आप तक पहुंच जाए। वेल, मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy. Thank you so much.